नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे 3m india company के बारे में। तो इस वीडियो में हम 3m india का रिसर्च शुरू करने से पहले फ्रेंड्स आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपसे इस चैनल पे नया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है, उस इसमें आप वो स्टॉक को एनालाइज कर सकते हैं फ्रेंड्स। और एक बात है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सबको एक रिक्वेस्ट है, आप अगर वीडियो देख रहे हैं तो आखिर तक जरूर जरूर वीडियो देखिए, क्योंकि वीडियो में काफ़ी सारा एस्पेक्ट होता है जो कि उसका सपोर्ट है और रेजिस्टेंस कहाँ पे है, वो सारी चीज़ें आपको समझना बहुत ज़रूरी है। सीख समझ के अगर आप कोई स्टॉक, कोई सा स्टॉक को अगर आपका पोर्टफोलियो में लेते हैं तो आपको फिर उस टाइम पे जब मार्केट करेक्शन होता है ना, उस टाइम पे आपको फिर उसमें पैनिक करने का कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, अभी चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 3m india company के बारे में, ये जो कंपनी है तो इसका पहले देख लेते हैं। कंपनी यहाँ पे ये जो 3m india company है, ये 3m company का सब्सिडरी कंपनी है। और ये जो 3m company है यूएस का कंपनी है। ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुआ था पहले यहाँ पे 1902 को इनकॉर्पोरेट हुआ था, जो कि 120 साल हो चुका है। एक बहुत बड़ा पुरानी कंपनी है। और कंपनी का अगर हम बात करेंगे यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के बारे में इंडिया में, यहाँ पे कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग जो यूनिट है यहाँ पे अगर आप देखेंगे पुणे में है, और यहाँ पे बैंगलोर में है, यहाँ पे अहमदाबाद में है, और इनका जो एक आर एन डी सेंटर है, मतलब रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर है, यहाँ पे बैंगलोर में है। और कंपनी का जो आप देखेंगे तो यहाँ पे कंपनी कौन सा कौन सा सेगमेंट में काम करता है, कंपनी का आप अगर देखेंगे यहाँ पे जो सेगमेंट है, यहाँ पे सेफ्टी एंड इंडस्ट्रियल बिजनेस में 34% का रेवेन्यू आता है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे यहाँ पे ट्रांसपोर्ट एंड इलेक्ट्रॉनिक सेगमेंट से 33% का यहाँ पे रेवेन्यू आता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे हेल्थ केयर सेगमेंट में 11% का रेवेन्यू आता है और कंज्यूमर सेगमेंट में यहाँ पे 12% का रेवेन्यू आता है। ठीक है, और कंपनी एक जो है बहुत बड़ा पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है। और कंपनी का अगर बात करेंगे मार्केट कैप के बारे में, यहाँ पे 24,000 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक का पी अभी देखिए, अभी भी एक हायर प्रीमियम पे स्टॉक अभी भी ट्रेडिंग होता है। स्टॉक का पी अभी भी 109 पे चल रहा है। अगर हम इसका स्टॉक ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, यहाँ पे 31,000 का ऑल टाइम हाई है। स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है उन्नीस सॉरी यहाँ पे इक्कीस हज़ार नौ सौ छियासठ पे स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, जो मतलब ये स्टॉक में एक नाइन थाउजेंड रुपीज़ का करेक्शन हो चुका है। ठीक है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पे थर्टी परसेंटेज का करेक्शन इस हिसाब से हो रहा है। आप अगर यहाँ पे देखेंगे ये स्टॉक में इतना ज़्यादा डिविडेंड यील्ड नहीं देता है, स्टॉक का फेस वैल्यू टेन का है, तो इस हिसाब से एक डेट फ्री कंपनी है। यहाँ पे देखिए डेट zero point zero one percentage का डेट है, जो कि इतना ज़्यादा डेट नहीं है। अगर हम प्रमोटर होल्डिंग के बारे में बात करेंगे 75% का प्रमोटर होल्डिंग है, यहाँ पे प्रमोटर प्ले जीरो है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमेशा हम एक चार चीज़ का बहुत ज़्यादा गुरुत्व देते हैं, आपको भी जानना बहुत ज़रूरी है। कोई भी स्टॉक पिक कर रहे हैं ना, तो स्टॉक को एक बार फंडामेंटल एनालिसिस करके फिर टेक्निकल देख के फिर सपोर्ट पे बाय कीजिए और रेजिस्टेंस के पास में सेल कर दीजिए। आपको हमेशा कोई भी स्टॉक बाय कर रहे हैं ना, एक पहले कंपनी का फंडामेंटल जरूर चेक कर लीजिए। चार चीज़ चेक करना जरूरी होता है, फिर से मैं दोबारा बोल देता हूँ क्योंकि जो भी नया सब्सक्राइबर होंगे तो उनको जरूर पता चल जाएगा। कोई भी कंपनी आप स्टॉक बाय करेंगे उनमें ज़्यादा डेट कभी भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। अगर आप देखेंगे 0.5 परसेंटेज से अगर डेट कम है तो वही स्टॉक में आप इन्वेस्टमेंट कीजिए या तो फिर ट्रेडिंग कीजिए, जो भी है। कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट हो, ट्रेडिंग हो, किसी भी पर्पज में से हम जा रहे हैं तो हमारा वहाँ पे इन्वेस्टमेंट तो लग ही रहा है, ठीक है, अपना पैसे को हम डाल रहे हैं। तो इसीलिए आपको ये चीज़ देखना बहुत ज़रूरी है, डेट उसमें लो डेट होना चाहिए। उसके बाद में वहाँ पे आरओसी भी बढ़िया होना चाहिए, जो कि फिफ्टीन एबव आरओसी होना चाहिए, और प्रमोटर का होल्डिंग एक डिसेंट होल्डिंग होना चाहिए। प्रमोटर के पास में मैक्सिमम फिफ्टी परसेंटेज से एबव होल्डिंग होना चाहिए, और प्रमोटर अपना प्लेज नहीं कराया हो वो स्टॉक में, अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर प्लेज वहाँ पे बिलो टेन परसेंट होना चाहिए, ठीक है। अगर आप बोलेंगे कि ऐसे तो बहुत सारा कंपनी है जिसमें one percent, three percent, four percent तक प्लेज है, हाँ बिल्कुल है, लेकिन वहाँ पे बिलो टेन परसेंट अगर रहता है वहाँ पे रिस्क बिल्कुल भी नहीं रहता है, ठीक है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये सारा चार पाँच क्राइटेरिया देख के अगर कोई भी स्टॉक आप लेंगे तो आपको कभी भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर हम बात करेंगे ये कंपनी का जो सेगमेंट यहाँ पे हमने देखा, यहाँ पे जो रेवेन्यू आ रहा है, कंपनी का प्रोडक्ट क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा, आपको यहाँ पे जरूर विजिट करना है। तो यहाँ पे अगर विजिट करेंगे कंपनी का क्या क्या प्रोडक्ट है, हम इनका प्रोडक्ट यूज करते हैं बट हमें पता नहीं है कि ये 3m india का कंपनी का प्रोडक्ट है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप आएंगे तो क्लीनिंग यहाँ पे सप्लाई जो मटेरियल है, ये मटेरियल हम अपना घर में यूज करते हैं, ठीक है। आप अगर जाएंगे तो इनका मास्क भी होता है, हम यूज करते हैं। यहाँ पे अगर आप हॉस्पिटल जाएंगे, हॉस्पिटल में भी इनका काफ़ी सारा इक्विपमेंट वगैरह होता है, तो यहाँ पे भी हम इनका प्रोडक्ट यूज करते हैं, ठीक है। काफ़ी सारा प्रोडक्ट हम यूज करते हैं मतलब डेली लाइफ में, बट हमें पता नहीं होता है कि ये 3m india का प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। इनका मास्क भी अभी मार्केट में है, आप देख सकते हैं। तो ये सारा प्रोडक्ट है फ्रेंड्स। अगर हम इसी हिसाब से देखेंगे जो कंपनी में फंडामेंटली तो बहुत बढ़िया है, तो यहाँ पे ये जो स्टॉक गिर रहा है उसका रीजन क्या है और कौन सा लेवल तक हमें यहाँ पे इंतजार करना पड़ेगा, उस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे एक मिनट फ्रेंड्स, और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं यहाँ पे 3m india के बारे में, देखिए 3m india यहाँ पे स्टॉक में गिरावट हो रहा है, ठीक है। अभी काफ़ी सारा पैनिक है मार्केट में, पूरा पैनिक चल रहा है कि ये स्टॉक को सेल करके निकल जाओ, ठीक है। और कंपनी का क्या प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है एक बार जरूर देख लेते हैं। कंपनी का यहाँ पे देखिए सेल्स कितना है, सेवन, सेवन सिक्सटी फोर करोड़ का सेल्स है। आप लास्ट दिसंबर के साथ में कंपेयर कीजिए, सिक्स एटी फोर है। सेल्स में तो जरूर इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिट के बारे में, यहाँ पे 53 करोड़ का प्रॉफिट था। ईयर ऑन ईयर के बारे में अगर बात करेंगे यहाँ पे 68 करोड़ का प्रॉफिट है, प्रॉफिट में भी इंप्रूवमेंट है। यहाँ पे अगर लास्ट चार क्वार्टर के बारे में बात करेंगे 226 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट भी है। अगर हम सेल्स के बारे में बात करेंगे 2998 करोड़ का यहाँ पे सेल्स भी हुआ है, सेल्स भी सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे प्रॉफिट भी ठीक है।
स्टॉक का अगर 10 साल का भी आप ट्रैक रिकॉर्ड देखेंगे, यहाँ पे 19 परसेंटेज का सीएजीआर रिटर्न भी मिल रहा है, ठीक है। मैं क्यों यहाँ पे, मैं ज़्यादातर क्यों swingtrade करता हूँ, आप अगर यहाँ पे देखेंगे ना तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा। फ्रेंड्स swingtrade में क्या होता है, हमें बढ़िया सा गेन मिलता है, साल में थर्टी परसेंट हम इजीली गेन कर सकते हैं। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में हम लेके चलते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि हम बीच-बीच में अपना मूड चेंज कर लेते हैं। कभी क्या होता है कि जब स्टॉक वहाँ पे नीचे आ जाता है ना, उस टाइम पे हमारा मूड होता है कि यार मैं अगर वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर लेता ना तो बढ़िया होता, स्टॉक अभी नीचे आ गया। ऐसा बहुत बार अपना मन में ऐसे होता है, साइकोलॉजिकल गेम होता है, ठीक है। तो ये शुरुआत में ऐसे बहुत बार होता है। तो फिर हम अपने हिसाब से अगर कोई भी स्टॉक को अगर हम ले रहे हैं तो अपना डिसीजन पहले लेना चाहिए। अगर आप swingtrade के लिए ले रहे हैं तो अपना जो प्रॉफिट, अपना जो टारगेट है, टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करके निकलना ही है। तो वहाँ पे आप सोच नहीं सकते हैं कि वहाँ पे फोमो में नहीं आ सकते हैं कि वहाँ पे न्यूज़ पे चल रहा है कि ये स्टॉक यहाँ से चालीस हज़ार तक जाएगा, पचास हज़ार तक जाएगा, होल्ड करो, यहाँ पे डबल होने वाला है। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए फ्रेंड्स, मैं अपना हकीकत बता रहा हूँ। ऐसा अगर करेंगे तो आपको स्टॉक स्टॉक मार्केट से बहुत बड़ा गेन भी नहीं मिलेगा। अगर स्टॉक मार्केट को अगर कैरियर बनाना चाहते हैं वो भी नहीं बना सकते हैं, ठीक है। मैं अपना पुराना पाँच साल का एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे पता है स्टॉक मार्केट में ऐसा करके आप पैसा कमा सकते हैं, ठीक है। अगर आप भी लंबा टाइम तक अगर स्टॉक मार्केट में रहेंगे ना, बहुत बढ़िया सा गेन ले सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपको कुछ भी डाउट है ना, आप मेरे साथ में जरूर कनेक्ट हो सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, आप मेरे साथ में जरूर कनेक्ट हो सकते हैं। अगर कुछ भी आपको प्रॉब्लम है स्टॉक मार्केट में, अभी बहुत बढ़िया बढ़िया स्टॉक जो कि बढ़िया वैल्यूएशन पे मिल रहा है, वो स्टॉक को आपको अगर आपके पोर्टफोलियो में कोई गलत स्टॉक है ना, इमीडिएटली आप स्विच कर लीजिए, ठीक है। वो स्टॉक को भले अपना टारगेट आएगा कि नहीं आएगा पता नहीं, लेकिन बढ़िया बढ़िया स्टॉक है जो कि अपना टारगेट अचीव कर ही लेगा। सिक्स मंथ और वन ईयर तक अगर कोई भी स्टॉक को रखेंगे, ऐसा भी स्टॉक अभी स्टॉक मार्केट में अवेलेबल है जो कि आपको eighty percent, seventy percent, hundred percent तक का गेन भी दे सकता है, ठीक है। लेकिन मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूँ कि इतना परसेंट मिल ही जाएगा, मैं कोई यहाँ पे यहाँ पे सेबी एडवाइजर एनालिस्ट नहीं हूँ। तो आपको जो भी करना है अपना एडवाइजर से सलाह लेके जो भी करना है, बाय करना है, सेल करना है, अपना एडवाइजर से सलाह लेके आप ले कर सकते हैं, ठीक है। मेरा कहने पे मत कीजिए, मैं आपको एजुकेशनल पर्पज के लिए मैं आपको बता रहा हूँ जस्ट। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इसी हिसाब से कंपनी तो बहुत बढ़िया है। अगर बैलेंस शीट में हम जाके चेक, चेक करते हैं, यहाँ पे देखिए 2300 करोड़ का यहाँ पे रिजर्व भी है, रिजर्व तो बहुत बढ़िया है। अगर इसी हिसाब से बोरोइंग देखेंगे ओनली 29 करोड़ का बोरोइंग है जो कि वन परसेंटेज बोरोइंग है, तो ये ना की बराबर है, ठीक है। इसी हिसाब से अगर प्रमोटर का होल्डिंग की बात करेंगे, यहाँ पे देखिए प्रमोटर के पास में 75% का होल्डिंग है। वो सोच रहे हैं ना सबसे ज़्यादा मैक्सिमम प्रमोटर के पास में होल्डिंग है, उससे मतलब सेबी आज पर सेबी गाइडलाइंस के हिसाब से एक प्रमोटर के पास में मैक्सिमम 75% का स्टेक हो सकता है। एक कंपनी में देखिए 75% का स्टेक प्रमोटर के पास में है। अगर हम बात करेंगे एफआई के पास में यहाँ पे 4.3% का हिस्सेदारी है, डीआई के पास में 7% का हिस्सेदारी है, पब्लिक के पास में 13.6% का हिस्सेदारी है फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आज के दिन का अगर स्टॉक में कारोबार देखेंगे, यहाँ पे 2.3% का गिरावट देखने को मिला है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे 59% का डिलीवरी देखने को मिला है, 59.6 मतलब 60% का डिलीवरी देखने को मिला है फ्रेंड्स। सोच रहे हैं ना कितना बढ़िया सा डिलीवरी है।
और एक मैं बात बता रहा हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ट्रेडिंग कई तरीका का ट्रेडिंग होता है, कोई एक तरीका का ट्रेडिंग नहीं होता है। कभी कुछ तो ट्रेडर होते हैं जो कि मोमेंटम में ट्रेडिंग करते हैं, जब मोमेंटम होता है ना उस टाइम पे वो ट्रेडिंग करते हैं, यहाँ से लेते हैं मोमेंटम में पाँच दस परसेंट गेन लेके निकल जाते हैं, ठीक है। और कुछ होते हैं वो वैल्यूएशन का इंतजार करते हैं, स्टॉक जब 200 डे मूविंग एवरेज के ग्रेट कंपनी अगर नीचे आ जाए उसी टाइम पे बाई कर लेते हैं, अपना पोर्टफोलियो में ले लेते हैं, सिक्स मंथ्स तक होल्ड कर लेते हैं, तो अपना टारगेट अचीव हो जाता है। सिक्स मंथ्स एक साल तक तीस चालीस परसेंट गेन ले लेते हैं, फिर निकल जाते हैं, ठीक है। ऐसा ऐसा ही मैं अपना चैनल पे मैं ऐसा ही ट्रेड आपको बताता हूँ, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप भी ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो भी करना है अपना एडवाइजर से पूछ के करना है फ्रेंड्स, फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, ठीक है। देखिए मैं आपको कुछ दिन पहले मैंने आपको खुद बताया था, यहाँ पे देखिए जहाँ पे काफ़ी सारा फ्रेंड्स जहाँ पे पैनिक होते हैं, मैं इस चैनल पे आपको बताता हूँ कि जो स्टॉक बढ़िया है वो स्टॉक में पैनिक मत कीजिए, आपको टारगेट जरूर आ जाएगा। कुछ दिन पहले मैंने आपको यहाँ पे बताया था, देखिए आपको अभी पता चल जाएगा, कुछ दिन पहले मैंने बताया था यहाँ पे वीडियो बना के, यहाँ पे देखिए पीएनबी हाउसिंग बताया था कि यहाँ पे पैनिक मत कीजिए, होल्ड कीजिए, आपको मिल जाएगा। देखिए आज के दिन में दस परसेंटेज पीएनबी में एक ज़बरदस्त एक जंप आया है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे ये स्टॉक के बारे में बताना चाह रहा हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने वीडियो बनाया था, मेरे को याद है। देखिए आपके सामने लाइव एग्जांपल है, ठीक है। मैंने कुछ दिन पहले थ्री मंथ्स पहले आपको वीडियो बना के बताया था, यहाँ पे यहाँ पे मैथन आलय का स्टॉक को आप सेल मत, मतलब आपका पोर्टफोलियो में है तो सेल मत कीजिए, अगर अभी इन्वेस्टमेंट करते हैं आपको इतना परसेंटेज का गेन मिल सकता है। आपको मैं लाइव प्रूफ दिखाना चाहूँगा, आप आइए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे आपको बताया था, यहाँ पे बताया था, ठीक है। यहाँ से अगर आपने उसी हिसाब से स्टॉक को अगर कंसिडर किए, ठीक है, आपको कितना दिन में गेन मिला एक बार देख लीजिए। 90 डेज अप्रोक्सीमेटली, अगर 90 डेज आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 84 डेज, 84 डेज में आपको कितना परसेंटेज का गेन मिला, ठीक है, यहाँ पे 30 परसेंटेज का गेन आपको मिला है। यहाँ से लिए अपने टारगेट तक रखे, यहाँ पे ग्यारह सौ इक्यानवे का टारगेट था, आपको 30 परसेंटेज का गेन मिला कितना दिन में, 90 डेज में। ये पॉसिबल है फ्रेंड्स। मैं जहाँ पे एक साल की बात करता हूँ, कभी-कभी 30 डेज में, सॉरी 90 डेज में आ जाता है, कभी-कभी 6 मंथ्स में आ जाता है, कभी-कभी आपको 9 मंथ्स भी लग सकता है, कभी-कभी एक साल भी लग सकता है। मैं हमेशा वही बोलता हूँ, हम अगर 30% का एक्सपेक्टेशन रखेंगे हमारा एक्सपेक्टेशन मीट हो सकता है। अगर आप 100% का एक्सपेक्टेशन रखेंगे तो फिर आपको इंट्राडे करना पड़ेगा, ऑप्शन फ्यूचर ऑप्शन करना पड़ेगा, फिर आप फंस सकते हैं, ठीक है। तो चलिए छोड़िए वो बात छोड़िए, अभी हम बात करते हैं इसके बारे में। यहाँ पे 3m india में अगर हम बात करेंगे, मेरे हिसाब से फ्रेंड्स अभी एक बढ़िया सा जोन में स्टॉक आ चुका है। मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में अगर आपके पोर्टफोलियो में तो होल्ड कीजिए, क्योंकि ग्रेट कंपनी है, कंपनी में कोई भी बुराइयाँ नहीं है, ठीक है। इसी हिसाब से हम इस स्टॉक को होल्ड करके चल सकते हैं। अगर वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम देखिए यहाँ पे जिस हिसाब से गिरावट हो रहा है वॉल्यूम इतना ज़्यादा नहीं है, ठीक है।
तो यहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज के नीचे आ चुका है। मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक में ये सपोर्ट तक आपको बाई करना है, ठीक है। अभी अगर बाई करेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी अगर आप इंतजार करना चाहते हैं ये सपोर्ट तक इंतजार कीजिए। यहाँ से कितना परसेंट गिर सकता है, यहाँ पे अगर आपको जीटीटी बाय ऑर्डर लगाना है तो फोर परसेंटेज यहाँ पे स्टॉक गिर सकता है। अगर फोर परसेंट अगर गिरता है तो वो प्राइस से आपको बाई करना है, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड नाइन हंड्रेड के पास में है, नाइन फिफ्टी के पास में बाई कर लीजिए, ठीक है। अगर आप सोचते हैं कि नहीं स्टॉक तो नीचे नहीं आएगा तो फिर आप यहीं से बाई कर लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, रिस्क इतना ज़्यादा नहीं है, स्टॉक यहाँ तक आ सकता है। मेरा मेरा टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से मुझे ऐसा लगता है यहाँ पे जिस हिसाब से रेजिस्टेंस बन रहा है तो यहाँ पे सपोर्ट बन रहा है, तो यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक पॉइंट है, यहाँ पे दो पॉइंट है, यहाँ पे कई बार स्टॉक ने सपोर्ट लिया है। मुझे ऐसा लगता है ये एक बढ़िया सा बाइंग आपके लिए हो सकता है। अगर आप यहाँ से लेके चलते हैं तो यहाँ तक का आपको फोर्टी सेवन परसेंटेज का गेन मिल सकता है। अगर लेकिन आप बोलेंगे कि नहीं मैं मुझे अभी बाई करना है, अगर अभी आप लेके चलेंगे तो यहाँ पे आपको फोर्टी परसेंट का गेन अभी भी मिल सकता है, जो कि यहाँ से आप ले लेंगे बाईस हज़ार के पास में। आपको टारगेट रखना है यहाँ पे थर्टी थाउजेंड एट हंड्रेड तक का, एट फिफ्टी तक रखेंगे और यहाँ पे फोर्टी परसेंट का गेन मिलेगा, ठीक है। अगर एक साल भी लग जाए ना फ्रेंड्स, मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया सा गेन है, बहुत बढ़िया सा गेन है, उस पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। और कंपनी के बारे में अगर बात करेंगे कि कंपनी में क्यों बाय करेंगे, अगर यहाँ से ऊपर नहीं गया तो, अगर नीचे लटकता गया तो क्या करेंगे फ्रेंड्स। जहाँ पे 120 साल पुरानी कंपनी है, अगर हम ऐसा डरेंगे तो Stock Market में हम ट्रेड नहीं कर सकते। इससे पहले कभी हुआ कि नहीं एक बार जरूर देख लीजिए, इससे पहले भी एक बार हुआ है, ठीक है। यहाँ पे कोविड के टाइम पे कितना परसेंटेज गिरावट हुआ था, थर्टी एट परसेंटेज का। फिर से stock all time high achieve किया ना, किया, जरूर किया, यहाँ पे एक बार किया। उसके बाद में भी फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे, यहाँ पे एक बार देखिए कितना परसेंट, थर्टी थ्री परसेंटेज का गिरावट हुआ है ना, यहाँ पे भी कौन से साल में है, 2017 में हुआ है। उसके बाद में आप देखिए यहाँ पे, ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे स्टॉक ने फिर से गिरा है। ऑल टाइम हाई से अगर देखेंगे तो यहाँ पे थर्टी सेवन परसेंटेज का करेक्शन आया। फिर से यहाँ पे भी देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी थर्टी परसेंट का करेक्शन आया। यहाँ पे देखिए 2008 में भी जिस हिसाब से करेक्शन हुआ था वहाँ पे भी करेक्शन आया था। तो स्टॉक ने हर एक यहाँ पे हर एक मंदी को देखा है ये स्टॉक, ठीक है, ये कंपनी ने। तो ये कंपनी में कोई भी मेरे हिसाब से प्रॉब्लम नहीं है, आपको बिल्कुल इसमें डरना नहीं चाहिए, पैनिक नहीं करना चाहिए। अगर आपका पोर्टफोलियो में है तो बिंदास होल्ड कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो आपको बढ़िया सा रिटर्न अभी आगे आने वाले दिनों में मिल सकता है। अगर हम बात करेंगे अभी का सिनेरियो में कितना परसेंटेज का तक का गिरावट हुआ है, अभी देखिए अभी भी ये स्टॉक में थर्टी परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है। और क्या करेक्शन का हम उम्मीद कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया, वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए। आपके लाइक मेरा मोटिवेशन बिल्ड करता है। वीडियो तो देख लेते हैं बट लाइक मेरा नहीं करते हैं। आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कीजिए, ठीक है। और यहाँ पे आपके पोर्टफोलियो में पोर्टफोलियो में अगर कुछ भी गड़बड़ है तो आप मेरे से ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सएप का नंबर है, मेरे साथ में ज़रूर पर्सनली कनेक्ट हो सकते हैं मेरे साथ में, ठीक है। तो इसमें व्हाट्सएप का नंबर दिया हुआ है, अगर आप व्हाट्सअप मैसेज करके भी मेरे साथ में कनेक्ट हो सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इमीडिएटली सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड्स, ये स्टॉक में मेरा कोई बाइंग एंड सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको कोई भी स्टॉक बाई करना है, सेल करना है, अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।